Welcome back to my to paper hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में देखेंगे जो भी छात्र bed entrance exam की तैयारी कर रहा है और 2022 में आप लोग पेपर देने वाले हो। अभी bed entrance exam की बात कर रहा हूँ 2022 में, तो आपको ये तो पता होगा कि जो bed entrance exam है 2022 में क्या क्या आने वाला है। तो आज है बेटा 18 फरवरी। 18 फरवरी को हम देखने वाले हैं कि हम इसमें 40 क्वेश्चन लेके आए आपके लिए, 40 क्वेश्चन, ठीक है। तो 40 क्वेश्चन में से आपका लगभग जो टारगेट रहना चाहिए वो लगभग में 20 प्लस का रहना चाहिए। मैं 50% की बात कर रहा हूँ। जीएस में जो होता है, जो जीएस के जो होते हैं क्वेश्चन, उसमें 50% हो, उससे ज़्यादा और करने की जरूरत नहीं है। आप 50% भी कर रहे हैं ना तो बहुत अच्छा स्कोर है आपका, ठीक है। 50% प्लस होना चाहिए, उससे कम ना हो। अब देखो मैं आपको बता दूँ, हाँ इसको देखेंगे, देखो एक बार सभी लोग, पहला क्वेश्चन आपके सामने है। और मैं जो टारगेट जो रहता है मेरे हिसाब से, आपका जो टारगेट रहना चाहिए वो जीएस के अंतर्गत, आपको पता है जीएस के जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो 50 क्वेश्चन बनते हैं पेपर में, bed entrance exam 2022 में बनेंगे। उसमें से आपको क्या करना पड़ेगा, ध्यान रखो, उसमें से क्या करना पड़ेगा, यदि आप केवल कितने करो, 25 प्लस कर देना 50 में से, जितना हो 25 कर देना, 25 प्लस कर देना, जितना हो रहा है उतना करेंगे, लेकिन 25 प्लस की हम टारगेट रखेंगे, मतलब 25 तक रखने की टारगेट रखेंगे। उसके बाद में क्या आता है हमारा हिंदी। हिंदी में क्या होता है बेटा, हिंदी में आप 50 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 50 में से आपको 40 प्लस का रखना है। मैं बिल्कुल मिनिमम बता रहा हूँ, आप इतना बड़े आराम से करके आओगे यदि आप डेली क्लास अटेंड करोगे तो। और वही बात करूँ रीजनिंग की, तो आप जो रीजनिंग की क्लास होती है, रीजनिंग में आप कितना करेंगे, 50 में से आप करने वाले हैं, इसमें भी आप 40 करके आएंगे बड़े आराम से, क्योंकि ये आपकी बिल्कुल अच्छी होने वाली है। आप डेली क्लास लीजिए। और उसके बाद में यही मैं बात करूँ, <clears throat> आप बात करने वाले हैं किसके, ये किसके बारे में आप बात करने वाले हैं, हमारे जो कला वर्ग है। यदि जो आप जिस वर्ग से आप चूज करोगे या फिर आप साइंस वर्ग से चूज करोगे, विज्ञान वर्ग से, तो उसके भी 50 क्वेश्चन आते हैं उसी सब्जेक्ट से रिलेटेड। तो ये आप यहाँ से भी आप केवल 25 क्वेश्चन कर देना 50 में से, मैं ये नहीं कह रहा कि ज़्यादा कर दो, टोटल आपके क्वेश्चन 130 प्लस हो जाएंगे, 130 प्लस हो जाएंगे। और 130 प्लस का मतलब होता है 260 नंबर। अब 260 नंबर प्लस का मतलब होता है आपको गवर्नमेंट कॉलेज में 100% एडमिशन मिलेगा। ये कोई रोक नहीं सकता, ये किसी में हिम्मत नहीं है कि आपको रोक सके, ठीक है। तो तैयारी इस तरीके से करनी है, टारगेट हमारा ये रहेगा तो हम कुछ कर पाएंगे, आपको इससे नीचे टारगेट रहने वाला तो कुछ नहीं करने वाले। चलो इस तरीकों को ध्यान से देखेंगे आप एक बार, हाँ इस तरीके को एक बार सभी लोग ध्यान से देखेंगे क्या रहेगा बताइए। यहाँ देखो बोला गया है आपको खंड समान ज्ञान आपको ज्ञात करना है, समान ज्ञान के क्वेश्चन है। अब पहला क्वेश्चन आपके सामने है, सभी लोग एक बार कमेंट करके सभी लोग बताएंगे। 40 क्वेश्चन में से आपके 20 प्लस रहना चाहिए। इस क्वेश्चन को देखो क्या रहने वाला है, समान ज्ञान के क्वेश्चन आपका पहला क्वेश्चन आपका आंसर है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा सभी लोग कमेंट सेक्शन देखेंगे। यह बोला गया दैनिक सभ्यता डॉट डॉट नदी के तट पर विकसित हुई है, तो किस नदी के तट पर विकसित हुई है आपको ये बताना है। जो वैदिक सभ्यता है वो किस नदी के तट पर विकसित हुई है, जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है सरस्वती नदी, बिल्कुल राइट होगा। ऑप्शन नंबर डी वाले जितने भी है परम सत्य आंसर होगा, डी वाले सभी का राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, इस क्वेश्चन का आंसर सब लोग कमेंट सेक्शन में देंगे क्या रहने वाला है। जुलाई 1944 में संयुक्त राष्ट्र संघ ब्रेटन वुड्स सम्मेलन में किस अंतरराष्ट्रीय संगठन की कल्पना की गई थी? सभी लोग कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे। देखिए जो अंतरराष्ट्रीय संघ की कल्पना की गई थी 1944 में, वो कौन सा अंतरराष्ट्रीय संघ था? आपको याद रखना है, वो था अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष की और विश्व बैंक की, ये दो की हमने कल्पना की थी। तो ऑप्शन नंबर ये सी और डी दोनों होंगे, बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं, इस क्वेश्चन को देखेंगे, इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है कमेंट सेक्शन में देखेंगे। तीसरे क्वेश्चन का आंसर सभी लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे, तीसरे क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा चेक करेंगे एक बार। भारत की पहली इंजन बी रहित जो स्पीड ट्रेन थी, मतलब कि इंजन के बी रहित स्पीड ट्रेन, जिसका ट्रेन का नाम था ट्रेन 18, ठीक है, और इसकी बात करने वाले हैं। और डॉट डॉट को इंटीग्रल कोच फैक्ट्री द्वारा विकसित किया गया। वो कौन सी कोच के द्वारा, कौन सी फैक्ट्री थी जिसने इसका विकसित किया था, इसको बनाया था, ठीक है। ट्रेन 18 को किसने बनाया था, ये बहुत ज्यादा विख्यात है, सब बताओ। ये चेन्नई के, चेन्नई जो कह सकते हैं इंटर, इंटीग्रल जो कोच थी फैक्ट्री, उसने बनाया था। और ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और 160 किलोमीटर पर घंटे की स्पीड से चलती है। और इसका नाम था वंदे भारत एक्सप्रेस। इसका नाम जो था वो था वंदे भारत एक्सप्रेस के नाम से जानी जाती थी। ये 160 किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से चलती थी, प्रति घंटा के हिसाब से। ऑप्शन नंबर सी की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, इस क्वेश्चन का आंसर बताना है। महाधमनी के, महाधमनी किसके शीर्ष पर, कह सकते हैं शीर्ष पर शुरू होती है, मतलब किसके, यहां बोलो डॉट डॉट के शीर्ष पर शुरू होती है। इस तरीके से महाधमनी किसके शीर्ष पर शुरू होती है। आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं, बाएं निलय, दाएं अलिंद, दाएं निलय, बाएं अलिंद या फिर बाएं निलय। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा सभी लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे, सभी लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। चार का जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है बी बिल्कुल राइट होगा। बाएं क्या हो जाएगा, बाएं निलय हो जाएगा, बाएं निलय ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे, बाएं निलय इज राइट होगा, ठीक है। महाधमनी में क्या होता है, ये सबसे मोटी धमनी होती है, सबसे शुद्ध रक्त जो, और ये क्या है, ऑक्सीकृत रक्त को पूरी बॉडी में पहुंचाती है, इसका ये काम होता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाले हो सब लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे। पांचवें क्वेश्चन का आंसर क्या होगा।
देखो गैल्वेनाइजेशन का मतलब इस्पात को डॉट डॉट की पतली परत के साथ आवरण करना है। तो किसकी पतली परत के साथ आवरण करना होता है बताओ? गैल्वेनाइजेशन का मतलब क्या होता है? इस्पात की कौन सी पतली? तो जस्ता की पतली परत को आवरण करना होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है बी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, इस क्वेश्चन का आंसर सब लोग कमेंट में बताएंगे। डॉट डॉट को छोड़कर निम्नलिखित में से सभी संघनन बहुलक हैं। संघनन बहुलक की बात की गई है तो सब देखो एक को छोड़कर सभी लोग, सभी हैं वो संघनन बहुलक है, एक को कौन सा है जिसको छोड़कर उसको बता रहे हैं, वही आंसर होगा जो संघनन बहुलक नहीं है। छठे क्वेश्चन का आंसर सब लोग बताएंगे। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है पॉलीकार्बोनेट बिल्कुल राइट हो जाएगा, <clears throat> डी इज राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, उत्तर प्रदेश के किस जिले को पीतल नगरी के नाम से जाना जाता है? उत्तर प्रदेश के किस जिले को पीतल नगरी के नाम से जाना जाता है? तो ये सभी को पता होगा, ये मुरादाबाद को पीतल नगरी के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर जिसने भी दी है डी परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है कमेंट सेक्शन में सब लोग बताएंगे। यह बोला गया है फिरोजाबाद में 200 वर्ष से भी अधिक समय से डॉट डॉट की <coughs> सॉरी डॉट डॉट की उत्पादन किया जा रहा है। तो किसका उत्पादन किया जा रहा है 200 वर्ष से भी अधिक समय से फिरोजाबाद में? तो आप सभी जानते हैं कांच की चूड़ियों का उत्पादन किया जाता है। फिरोजाबाद में सबसे ज्यादा प्रसिद्ध है कांच की चूड़ी, तो ऑप्शन नंबर जिसने दिया है बी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है कमेंट सेक्शन में बताएंगे। नवे क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा सभी लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे क्या रहेगा। प्रसिद्ध चित्र आपको बताना है महाभारत, ठीक है, किसके द्वारा बनाया गया था? जो प्रसिद्ध चित्र था एक महाभारत का, वो किसके द्वारा बनाया गया था? सॉरी भारत माता का, वो किसके द्वारा बनाया गया था? ठीक है, भारत माता का जो चित्र बनाया गया था वो किसके द्वारा बनाया गया था सबसे पहले, जो प्रसिद्ध चित्र था बताओ किसके द्वारा बनाया गया था, सभी लोग बताएंगे। भारत माता तो आप जानते होंगे, भारत माता जिस प्रकार से ही भारत का चिन्ह होता है और उसके अंदर एक भारत, भारत, एक भारत माता को लगा रखा है, झंडे लगा के, मतलब तिरंगा के साथ में, हमने देखा होगा अक्सर, ठीक है। तो वहां बात की गई है वो भारत माता है उसको किसके द्वारा बनाया गया था वो चित्र को, आपको ही बताना है। अवनिंद्र, अवनिंद्र नाथ ठाकुर द्वारा बनवाया गया था। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है बी बिल्कुल राइट होगा, बी इज राइट रहने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है सभी लोग बताएंगे। यह बोला है हिंदू हिंदू पौराणिक जो कथा होती है, ठीक है, हिंदू पौराणिक कथा है, महाभारत महा कह सकते हैं महाकाव्य रामायण में भगवान श्री राम अयोध्या के शासक थे जो की राजधानी क्या थी, मतलब अयोध्या की राजधानी क्या थी। सिंपल तरीके से आपसे पूछा कि अयोध्या की राजधानी क्या थी जिस समय महाभारत जो है, ठीक है, हो अयोध्या के जो अयोध्या के श्री राम शासक थे उस समय जो अयोध्या की राजधानी थी वो क्या थी, तो वो आप जानते हैं वो कौशल राजधानी थी, जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है डी परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, भारतीय मुक्केबाज जिसे एमसी कह सकते हैं मैरी कॉम, ये बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है मुक्केबाजी में, तो द्वारा लिखित एक आत्मकथा थी, उसका शीर्षक क्या था, ये बहुत ज्यादा पूछा जाता है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। भारतीय मुक्केबाज प्रसिद्ध है, बहुत ज्यादा इन्हें पुरस्कार मिले हैं इनको, और ये आपका शीर्षक बताना, उनकी कथा थी ये, उनका शीर्षक क्या था। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है बिल्कुल राइट होगा, अनब्रेकेबल बिल्कुल राइट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस चित्र को आपको बताना है, चित्रकोट या चित्रकूट भी बोलते हैं इसको, चित्रकोट को चित्रकूट भी बोलते हैं। जलप्रपात भारत के किस राज्य में स्थित है, आप सभी लोग बताएंगे। चित्रकूट या फिर चित्रकोट जलप्रपात है जो भारत में किस राज्य में स्थित है, तो जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है छत्तीसगढ़ बिल्कुल राइट हो जाएगा, छत्तीसगढ़ में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है बताएंगे। वेनेजुएला की राजधानी क्या है, सभी लोग बताएंगे। वेनेजुएला की राजधानी क्या है, वेनेजुएला की राजधानी क्या है, सभी लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे। जिसने भी ऑप्शन दिया है काराकास बिल्कुल राइट हो जाएगा, काराकास वाले सभी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, भारत में निम्नलिखित में से किस रेडियोधर्मी धातु का विश्व का सबसे बड़ा भंडार मौजूद है? भारत में निम्नलिखित में से किस रेडियोधर्मी धातु का विश्व में सबसे बड़ा भंडार मौजूद है भारत में? तो भारत में वो है थोरियम का, थोरियम को टी एच के नाम से जाना जाता है, ठीक है, तो ये इसका सामान्य सूत्र हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है डी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन को बोला गया है कि ऑस्ट्रेलिया के एक ऑस्ट्रेलिया के एकमात्र द्वीपीय राज्य का नाम बताइए। ऑस्ट्रेलिया के एक कह सकते हैं द्वीपीय नाम, द्वीपीय नाम राज्य कौन सा है वो आपको उसका नाम बताना है। ऑस्ट्रेलिया का क्या रहने वाला है, जिसने भी दिया है सी टेजमे, टेजमेनिया बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर सब कमेंट सेक्शन में बताएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा शहर गोदावरी नदी के किनारे स्थित नहीं है? कौन सा शहर है जो गोदावरी नदी के किनारे स्थित नहीं है? तो देखो गांधीबाद नासिक, ये नासिक वगैरह है, ठीक है। देखो जो नहीं है वो हो जाएगा हमारा नासिक तो है, ठीक है, और निजामाबाद भी है, नांदेड़ भी है, लेकिन कौन सा नहीं है? आप सभी कहेंगे ऑप्शन नंबर बी नवसारी जो है वो शहर गो कह सकते हैं गोदावरी नदी के किनारे नहीं स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। यहाँ देखो निमल।
संजीवा जो रेड्डी थे उनके कार्यकाल के बाद में भारत के राष्ट्रपति कौन बने थे, तो आपको बताना है। ज्ञानी बिल्कुल सही है, जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है सी बिल्कुल राइट हो जाएगा। ज्ञानी जैल सिंह बिल्कुल राइट हो जाएगा, ये बने थे, ठीक है, संजीवा रेड्डी के बाद में राष्ट्रपति। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, चंद्रगुप्त के पुत्र का नाम बताइए। चंद्रगुप्त के पुत्र का नाम क्या था? चंद्रगुप्त के पुत्र का नाम आपको सबको पता होगा। चंद्रगुप्त के पुत्र का नाम था बिंदुसार, और बिंदुसार के पुत्र का नाम था अशोक, ठीक है, अशोक सम्राट इसे बोलते थे। तो ऑप्शन नंबर जिसे पुत्र का नाम बताना है जिन्होंने इतने से इतने के साथ में संपूर्ण साम्राज्य का को बढ़ाया था। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है सी बिल्कुल राइट होगा, बिंदुसार थे उनके पिता का नाम, उनके पुत्र का नाम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है सब लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे। मेखला चादर की बात की जा रही है, तो मेखला जो चादर है वो कौन से राज्य की महिलाएं, ठीक है, द्वारा पहना जाता है? ये एक पारंपरिक वस्त्र है, आपको बताना है। मेखला चादर जो है वो असम की महिलाएं पहनती है, ठीक है, असम की महिलाएं, बिल्कुल राइट हो जाएगा। ये साड़ी की तरह होता है। ऑप्शन नंबर डी की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर बताएंगे। रविंद्रनाथ टैगोर ने निम्न से किस देश का राष्ट्रीय गान लिखा था? तो रविंद्रनाथ टैगोर ने दो देशों का राष्ट्रीय गान लिखा था, एक था भारत और दूसरा था बेटा बांग्लादेश, ठीक है। तो यहाँ देखो कौन कौन से मतलब ऑप्शन दे रखे हैं, तो बांग्लादेश दे रखा है, तो ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है डी परम सत्य आंसर होगा। दो देशों का उन्होंने राष्ट्रीय गान लिखा था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है सब लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे। मुगल साम्राज्य जहांगीर ने डॉट डॉट में शालीमार बाग का निर्माण कराया, आपको ये बताना है। तो जहांगीर ने कहां पर शालीमार, शालीमार जो बाग है उसका निर्माण कराया था? तो आप सभी को बताया वो कश्मीर में कराया था। तो ये शालीमार मार्ग है वो कश्मीर में है। ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? जिस बाजार, यह बोला है, जिस बाजार संरचना में केवल विक्रेता होता है, केवल एक विक्रेता होता है, उसे एकाधिकारी कहा जाता है, एकाधिकार कहते हैं। मतलब जिसको एक बाजार है उसमें केवल एक विक्रेता होगा, खरीदने वाले तो बहुत होंगे लेकिन बेचने वाला सिर्फ एक होगा, उसको हम एकाधिकार कहा जाता है। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए बिल्कुल राइट होगा, एक विक्रेता होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, भारतीय संविधान के किस मौलिक अधिकार में यह कहा गया कि मानव व्यापार मतलब मानव को बेचना और जबरिया श्रम मतलब जबरन श्रम कराना, काम कराना और चौदह वर्ष से कम बच्चों की आयु में मजदूरी कराना एक अपराध है। तो आपको पता है यह शोषण विरुद्ध के अपराध होता है, ठीक है, कहते हैं शोषण के विरुद्ध अपराध, और ये आर्टिकल तेईस के और चौबीस के तहत आता है, ठीक है। तो आर्टिकल तेईस और चौबीस के तहत यदि कोई आप कोई इसका दल नहीं कर रहा फिर भी आप काम करा रहे हो उससे, तो वो क्या है, शोषण के विरुद्ध अपराध है। और आर्टिकल तेईस, आर्टिकल तेईस और चौबीस वहां फॉलो होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। यहाँ देखो चौबीसवां क्वेश्चन बोला है, पंद्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी में डॉट डॉट ने चंदेली में राजपूतों को हराया था। तो चंदे जो चंदेली था उसमें देखो चंदेली का जो युद्ध हुआ था पंद्रह सौ अट्ठाईस में, आपको पता होगा पंद्रह सौ छब्बीस, पंद्रह सौ सत्ताईस, पंद्रह सौ अट्ठाईस, ठीक है। हाँ तो देखो याद रखो <clears throat> और पंद्रह सौ उनतीस। ये बाबर ने युद्ध किए थे लगातार चार। कितने? देखो आपको पता होगा 1526 में जो युद्ध हुआ था वो हुआ था पानीपत का प्रथम युद्ध 1526 में, ठीक है, पानीपत का प्रथम युद्ध। उसके बाद में हुआ था हमारा दूसरा युद्ध हुआ था 1527 में, वो किसमें हुआ था? जो ये हुआ था बेटा खानवा का युद्ध, सत्ताईस में हुआ था खानवा का युद्ध, ठीक है, सत्ताईस में हुआ था खानवा का युद्ध जो राणा सांगा की हराया था, राणा सांगा को हराया था और पानीपत के प्रथम युद्ध में इब्राहिम लोदी को हराया था। और 1528 की बात करें, 1528 में हुआ था बेटा आपका देखो चंदेरी का युद्ध, हमने जो लिखा रखा है चंदेरी का युद्ध, चंदेरी का जो युद्ध हुआ था वो राजपूतों को हराया था। और 1529 में जो हुआ था वो हुआ था बेटा 1529 में किसका हुआ था? घाघरा का युद्ध, ठीक है, घाघरा, घाघरा का जो युद्ध हुआ था उसमें क्या हुआ था? अफगान पराजित हुए थे, अफगान जो थे उनको पराजित किया था बाबर ने। तो बाबर के चार लगातार युद्ध हुए थे जिसमें हर बार में वो विजय हुआ था। तो इसीलिए बोला जाता है 26 में पानी पिया, 27 में खाना खाया, 28 में चल दिए और 29 में घर पहुंच गए। इस तरीके से याद करते हैं पानीपत का, खानवा का युद्ध, चंदेली का युद्ध और घाघरा, मतलब घर पहुंच गए तो घाघरा का युद्ध, ठीक है, ये थे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर सब लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे। उन्नीस सौ यह बोला गया है 1928 में स्थापित हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक आर्मी के नेता कौन थे? तो आप सभी लोग इस कमेंट बॉक्स में आंसर देंगे। इसका आंसर रहने वाला है बेटा, वो बेटा क्या रहने वाला, चंद्रशेखर आजाद। इसने भी ऑप्शन नंबर सी दिया, बिल्कुल राइट होगा। उसमें जो, जो कह सकते हैं जो रिपब्लिक आर्मी के जो नेता थे 1928 में हिंदुस्तान के, वो थे चंद्रशेखर आजाद। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग देंगे। भूपृष्ठ के कुल क्षेत्रफल का लगभग भाग भूमि है, मतलब भूमि के मतलब होता है, देखो आपको पता है 100% हमारी क्या है, पूरी पृथ्वी है, पृथ्वी में से 71%, याद रखना पृथ्वी में से 71%, ठीक है, ये पृथ्वी है 100%, इसमें से 71% क्या है, 78% जल होता है, ठीक है, और बाकी जो आप देख रहे हैं 30%, सॉरी 30% या फिर 29 से 30% जो होता है वो होती है, क्या होती है, भूमि, उस पर होती है भूमि, पृथ्वी पर, पूरे पृथ्वी की बात की जा रही है। तो जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है 29 से 30, मतलब कि 30% हो जाएगी, ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। इस क्वेश्चन का आंसर सब ले देंगे। पृथ्वी की सतह की सबसे ऊपरी परत को क्या कहते हैं? पृथ्वी की सबसे ऊपरी जो परत होती है उसको क्या बोला जाता है? सभी लोग कमेंट से बताएंगे। पृथ्वी की जो सबसे ऊपर वाली परत होती है उसको क्या बोलते हैं? भूपर्टी बोलते हैं, मेटल बोलते हैं, या फिर क्रोड़ बोलते हैं, या फिर बताइए बहिर्मंडल बोलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर बताओ। हाँ बिल्कुल ठीक है, जिसने भी दिया है भू पर्पटी बिल्कुल राइट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, मानव का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? ये तो सभी को पता होगा, मानव वैज्ञानिक नाम होमोसेपियंस होता है, सेपियंस सेपियंस, तो होमोसेपियंस लगा लो, होमोसेपियंस जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है सी बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। इस क्वेश्चन का आंसर सब कमेंट सेक्शन में बताएंगे क्या रहने वाला है। कह रहा है एक मीटर सॉरी वह मीटर जो वाहन द्वारा तय की गई दूरी को मापता है। मतलब एक वाहन था, यहां से ये वाहन मान लो, ये वाहन था।
यहाँ ड्राइवर बैठा है और इस वाहन द्वारा चलाई गई जो भी है, ठीक है, जो वाहन द्वारा कह रहा है, वाहन द्वारा तय की गई दूरी को मापता है, उसे क्या कहते हैं? तय की गई दूरी को जो मापता है, वाहन के द्वारा जो मापा जाता है, ठीक है, उसे पथ मापी बोलते हैं। वाहन के द्वारा जो मापा जाता है पथ मापी बोलते हैं। और किलोमीटर तो आप जानते हैं ये दूरी का इकाई होता है। थर्मामीटर से हम तापमान ज्ञात करते हैं और चाल मापी से क्या करते हैं, कितनी स्पीड से चल रहा है, कोई भी चीज कितनी स्पीड से चल रही है चाल मापी वो बताती है। तो ऑप्शन नंबर जिसने बी दिया है बिल्कुल राइट होगा, पथ मापी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर सब कमेंट बॉक्स बताएंगे क्या रहने वाला है। देखो यहाँ कह रहा है दाब के एस आर मात्रक को क्या कहते हैं, दाब के एस आर मात्रक को क्या कहते हैं। तीसवें क्वेश्चन का आंसर बताइए, दाब के एस आई मात्रक को क्या कहते हैं। हम्म, जो एस आई मात्रक होता है दाब का वो पास्कल कहलाता है। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने में से कौन सा ऑक्साइड लाल लिटमस को नीला कर देता है? लाल लिटमस को नीला कौन सा ऑक्साइड कर देता है बताइए। सच में बहुत नींद आ रही है मुझे। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही, जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है मैग्नीशियम बिल्कुल राइट हो जाएगा, मैग्नीशियम है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? डॉट डॉट देखो कह रहा है गैस पृथ्वी से दीर्घ तरंग, ठीक है, तरंग, दीर्घ तरंग अवरक्त वितरण अवशोषित करती है और पुनः पृथ्वी की ओर उत्सर्जित करती है। आपको बताओ वो कौन सी? तो आप बताएं ग्रीन जो गैस होती है, ग्रीन गैस पृथ्वी से दीर्घ तरंग विकिरण अवशोषित करती है और पुनः पृथ्वी की ओर उत्सर्जित कर देती है। तो ग्रीन गैस कौन कौन सी होती है? कार्बन डाइऑक्साइड SO2 और SO2 जो होती है, CO2 और SO2 जो गैसें होती हैं वो ग्रीन हाउस इफेक्ट के अंतर्गत आती हैं, ग्रीन हाउस गैस कहलाती है जो इफेक्ट। बिल्कुल ठीक है, ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है बी बिल्कुल राइट होगा। यहाँ है ब्लूटूथ का आविष्कार किसने किया था? ब्लूटूथ आप जानते हैं, जो हम ब्लूटूथ लगाते हैं कानों में बात करते हैं, वही ब्लूटूथ की बात की, किसने आविष्कार किया था इसका? सभी लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे, बताइए। डॉक्टर चॉप हर्टिस ने किया था, ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है सी बिल्कुल रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, इस क्वेश्चन का आंसर सभी कमेंट सेक्शन में बताएंगे। बताओ क्या रहेगा। रुक्मणी देवी जो थी, रुक्मणी देवी अरुंडेल नृत्य के किस रूप में एक प्रतिष्ठित नाटकी एवं कोरियोग्राफर थी? आपको बताना है जो नाटकी और कोरियोग्राफर थी जो रुक्मणी देवी, वो कौन से नृत्य के अंतर्गत आती थी, नृत्य कौन सा था उनका? तो आपसे किस रूप के नृत्य में, तो आप कहोगे भरतनाट्यम। भरतनाट्यम किसमें आता है? ये तमिलनाडु में होता है भरतनाट्यम। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे, भरतनाट्यम के अंतर्गत आती है वो। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है भूट, भूटान अपनी सीमा को किस भारतीय राज्य से साझा नहीं करता है? तो भारत का जो भूटान है, याद रखना, जो भूटान है वो भारत की चार राज्यों के सीमाओं से स्पर्श करता है, लेकिन इससे पूछा है कौन से नहीं करता है, तो आप याद करना है हिमाचल प्रदेश से, सॉरी पश्चिम बंगाल से करता है, और सिक्किम भी से करता है, अरुणाचल प्रदेश से भी करता है, लेकिन मेघालय से नहीं करता है। मेघालय से क्या होता है बेटा, देखो पैंतीस का क्या रहेगा?
मेघालय राज्य से नहीं करता है, बाकी हमारा अरुणाचल प्रदेश हो गया, ठीक है, इससे करता है, सिक्किम से करता है और असम से भी करता है। एक राज्य है असम, असम, ये चार राज्य मैंने आपको ये दिखाए, ये वाले चार राज्य, ये चार राज्य असम, ये भूटान के, भूटान देश की ये चार राज्य हैं जो भूटान की सीमा से साझा करते हैं, मतलब आपस में लगे हुए हैं, बाकी मेघालय नहीं होगा। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, कंप्यूटर माउस का आविष्कार किसने किया था? तो कंप्यूटर माउस का जो आविष्कार किया था वो किसने किया था, सभी लोग बताएंगे। <coughs> कंप्यूटर माउस का आविष्कार किसने किया था, सभी लोग बताइए किसने किया था। देखियो डगलस जो थे ना, ऑप्शन नंबर ए डगलस कह सकते हैं एंजुअल वर्ड, ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? उत्तर प्रदेश के किस स्थान को रामासर स्थान स्थल के रूप में नामित किया गया है, मतलब कि नाम से जाना जाता है या फिर उनके नाम को दिया गया है। उत्तर प्रदेश के किस स्थान को रामासर, जो रामासर थे, ठीक है, स्थल के रूप में नामकित किया गया है। नामित भी बोल सकते हैं उसको, नामकित भी बोल सकते हैं, उनके नाम से जाना जाता है इस तरीके से। तो ऊपरी गंगा को, ठीक है, ऊपरी गंगा कह सकते हैं, ऊपरी गंगा नदी को बोला गया है उनके नाम से। तो ऑप्शन नंबर जिसने डी दिया है बिल्कुल राइट होगा। किस स्थल को, तो आप कहोगे ऊपरी गंगा को, ठीक है, रामासर स्थल के रूप में नामित किया गया है, मतलब उनके नाम से जाना गया है, नामकित किया गया है, इस प्रकार से कह सकते हैं। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है रामासर, ठीक है, याद रखना रामासर बहुत इंपॉर्टेंट है। इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग कमेंट्स में किस जिले में स्थित है आपको बताना है, किस जिले में पाए जाते हैं। जो बैराइट्स हैं और इंडो कह सकते हैं इंडालूसाइट की बात करें, ये किस राज्य, उत्तर प्रदेश के किस जिले में पाए जाते हैं? उत्तर प्रदेश के किस जिले में पाए जाते हैं इंडालूसाइट और वेराइट्स? ये सोनभद्र और मिर्जापुर में पाए जाते हैं। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है सी बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर सब लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे। निम्नलिखित में से बाघों के संरक्षण से संबंधित कौन सा स्थल उत्तर प्रदेश में स्थित है? बताइए, बाघों के संरक्षण से संबंधित कौन सा स्थल उत्तर प्रदेश में स्थित है? सभी लोग बताएंगे। अमनगढ़, बिल्कुल ठीक है, जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है बी बिल्कुल राइट, अमनगढ़ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, देखिए अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में कानपुर के नेता कौन थे? तो अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था उसमें कानपुर के जो नेता थे उनका नाम क्या था, आपको बताना है। नाना साहेब, बहुत ही बढ़िया, जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है सी बिल्कुल राइट होगा। ये थे चालीस क्वेश्चन। आपने इन चालीस क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन सही लगाए मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। यदि आपके बीस प्लस यहाँ सही है तो आप बहुत अच्छे हैं, पंद्रह अठारह भी है ना तो भी आप बहुत अच्छा खेल रहे हैं, आप बहुत अच्छा खेलेंगे, ठीक है, आप बहुत अच्छे नंबर आएंगे, आप सौ परसेंट आप गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा। आप प्रयास करिए कि आप ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन करके आए, और कोई भी दिक्कत है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you for watching this video, bye bye. Channel को सब्सक्राइब कर लेना।